दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों UPPSC RO ARO 2022 जिसके लिए मैंने आप लोगों को पहले भी सूचना दी थी। सो अब देखिए यहाँ पर इस वाले वीडियो में आपको नोटिफिकेशन डेट के बारे में बताना है, दूसरा जो नंबर ऑफ वैकेंसी है इसके बारे में, और तीसरा आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, ठीक है, और जो टेस्ट सीरीज़ हम स्टार्ट करेंगे उसके बारे में। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी इस वाले वीडियो में। अगर आप वाकई डेडिकेटेड हैं और आप बनना चाहते हैं समीक्षा अधिकारी, ठीक है, तो आपको ये वाला वीडियो कंप्लीट देखना चाहिए। और ना सिर्फ ये वीडियो आप कंप्लीट देखिए, इसके अलावा जो क्विज़ का एक हमने Telegram Channel बनाया हुआ है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है और कमेंट सेक्शन में वो पिन करा हुआ है, सबसे ऊपर आपको दिखेगा, वहाँ पर जाइए, क्विज़ सेक्शन को तुरंत ज्वाइन करिएगा, ठीक है। डेली जो भी उस पर क्वेश्चंस अपलोड होंगे उस क्वेश्चंस को करके देखिए कि आप कर पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। इसके अलावा डेली टेस्ट मिलेंगे आपको RO ARO से रिलेटेड, ठीक है, तो उन टेस्ट को आप ज़रूर दीजिए। उसमें करंट अफेयर और स्टैटिक दोनों को कंबाइंड करके जो क्वेश्चंस बनाए गए हैं वो क्वेश्चंस आपको वहाँ पर मिलेंगे। और एग्ज़ाम जब आप देंगे तो आप यकीन मानिए उसी में से जो आप टेस्ट अब स्टार्ट करेंगे और ये चलेगा आपका आरओ के एग्ज़ाम तक, ठीक है। तो हर दिन आपको ऐसे ही टेस्ट मिलेंगे, कभी एक कभी दो, इस तरीके से रहेगा। तो ये आप ज़रूर देखिए, उसको हर एक टेस्ट को कंप्लीट लगाइए, जो भी क्वेश्चंस उसमें पूछे जाएँ उसको ज़रूर बताइएगा, उसके आंसर्स, ठीक है। सो अभी देखिए RO ARO का जो आपका नोटिफिकेशन है 2022 के बारे में जो हम लोगों को सूचना मिली है उसके अकॉर्डिंग ये है कि ये आपका जो नोटिफिकेशन है ये अक्टूबर एंड में आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। और उसमें इसके बारे में बताया जाएगा और जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो अच्छी खासी रहेंगी, ठीक है। मतलब ये जो पहले सिनेरियो था जब बहुत कम वैकेंसी आ रही थी, तो अब की बार वैकेंसी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगी, लेकिन सिलेक्शन फाइनली उन्हीं लोगों का होगा जो आज से तैयारी करना स्टार्ट करेंगे। अब अगर आप बड़े-बड़े चैनल्स पर जाएंगे तो देखिए स्टैटिक पोर्शन अब उस तरीके से नहीं पूछा जाता एग्जाम में UPPSC के जैसा पहले पूछा जाता था, ठीक है। सो मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप स्टैंडर्ड बुक्स फॉलो मत करिए, वो तो करनी ही है, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर वो आपको करना ही है, बट इसके साथ में जो टेस्ट सीरीज़ मैं यहाँ पर बना रहा हूँ इस चैनल पर, उससे आपको हेल्प ये होगी कि जो करंट के टॉपिक हैं स्टैटिक के साथ मिलकर आते हैं, ठीक है, उनके ऊपर बेस्ड जो क्वेश्चंस है उसको लगाना आप सीख जाएंगे। ये बेहद ज़रूरी है। मतलब करंट अफेयर इतना ज़्यादा आज की डेट में डोमिनेट कर रहा है कि अगर देखें तो सीधे-सीधे जो करंट अफेयर के क्वेश्चन होते हैं वो अगर 50 क्वेश्चन मान लीजिए, 50 क्वेश्चन का एक पेपर है तो उसमें कम से कम करंट अफेयर के 15 क्वेश्चन डायरेक्टली मिलेंगे, इनडायरेक्टली बात करेंगे तो 10 से 15 क्वेश्चन और मिलेंगे, यानी कि 50% के आसपास करंट अफेयर रहता है। सो इस पे अगर आप बिल्कुल भी लापरवाही करेंगे तो आप फिर मुश्किल हो जाएगी, ठीक है।
इसके अलावा एक चीज़ और है कि आर ओ ए आर ओ में जो आपका पूर्व अवलोकन हिंदी का आता है उसको भी हम स्टार्ट करेंगे, और ऐसा नहीं करना है कि एंड टाइम पर उसको पढ़ रहे हैं, क्योंकि दो इसके अंदर पोर्शन है, एक तत्सम तद्भव का है और दूसरा जो आपका पर्यायवाची शब्द आता है, इन दो में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो इनको अभी करके चल, चलेंगे तो क्या होगा, जब आपका एग्जाम होगा तो सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर होंगी, आपको हिंदी के लिए परेशान नहीं होना होगा, करंट अफेयर आपका हो चुका होगा, स्टैटिक उसके साथ में मर्ज होकर हो जाएगा। बस बशर्ते आप थोड़ा सीरियस होइए और जो भी आप वीडियो यहाँ पर देखें टेली मतलब CAREER MITRA पे, उसको कंप्लीट देखिए, रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिए। आपको जो भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा उसका कमेंट सेक्शन में आंसर आपको करना है, और अगर आपको कुछ लगता है सजेशन आपको देना चाहिए, कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए वीडियो में, तो वो भी ज़रूर बताइए, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं शेयर भी करूंगा कि किसने क्या बोला है, कि किस तरीके से चीज़ों को बदलना चाहिए यहाँ पर, वो भी मैं बताऊँगा, ठीक है। सो इसके साथ ही मुझे लगता है कि अब आपको अपनी तैयारी कल से देखिए वीडियो आएगा जो क्विज़ का मैं आपको बता रहा हूँ, टेस्ट सीरीज़ का, तो कल से उस टेस्ट को ज़रूर फॉलो करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.